पूरे दिन लगी रहेगी चंद्रमा आरद्रा नक्षत्र में 11 बज़ कर 36 मिनट तक चलते रहेंगे तब परश्चाथ पूनर वसु नक्षत्र में प्रवेश कर जाएंगे आरद्रा नक्षत्र के नक्षत्र स्वामी राभू हैं आज के जन्मे जातक शारीरिक रुप से मजबूत बुद्धिमान, स्वाभिमानी, धन और एश्वरे से युक्त सबसे प्रेम बेवार करने वाले पूरुवानुमान लगाने में सफल मगर अध्यान काल में संघर्स के सि लासी होते हैं यदि सहयोगी लगन रहा बुद्ध राहू और ब्रिहस्पति की इस्थिती अनकूल रही तो पूर्ण सफल होंगे चंद्रमा आज भी पूरे दिन मिथुन डाशी में ही चलते रहेंगे जिसके राशिस्वामी बुद्ध देवें जिससे नत्रित करने की चमता बढ़ेगी कारे की अधिकता बनी रहेगी प्रतिनी धित्तो करने का मौका मिलेगा ब्यावसाई के स्थिर्ता और सकारात्म कारे उर्जा बनी रहेगी मगर दोपहट तक नीरणे लेने की छम्ता में उतार छड़ाव संभावित है अपने सामान के तति सचेत रहें और वाहन सावधानी से चलाएं मेश राशी के जातकों के लिए चंद्रमा आज पराकरम भाव में चल रहे हैं सार्थक वहल जारी रहेगा हर काम करने में उत्साह की इस्थिती बनी रहेगी बहुत धिक छम्ता में ब्रिद्धी होगी और तर्क शक्ती का इस्तेमाल लावदायक रहेगा सरकारी योजनाएं सुचारू ढंक से चलती रहेगी मगर मा के स्वास्त की चिंता सामान गायब होना या चोरी होने का अंदेशा और भ्रमात्मा के स्थिती का सामना भी करना पड़ सकता है हाला कि आर्थिक पक्ष मजबूत रहेगा साजेदारी लावदायक रहेगी सिक्षा प्रत्योगता के लिए समाय अनुखूल है वयवाईक मामलों में सफलता मिलेगी अभिष्ट मित्रों से मुलाकाद होगी और विद्याक्षियों के लिए आज का दिन सफलता दायक से दोगा ब्रिष राजिक के जात्कों के लिए चंद्रमाद दूसरे घर में मित्रों दासी में चल रहे हैं वाडी में सुधार होगा आठिक पक्ष मजबूत रहेगा बौधिक छम्ता में बिद्धी होगी मगर मानसिक और स्थिर्था संभावित है प्रयासों में कमी और निर्णे लेने की छम्ता भी प्रभावित रहेगी फिर भी अपनी बौधिक छम्ता का इस्तेमाल ब्यावसाई कुन नती के लिए करें रचनात्माद प्रयास सार्थाख होगे और आर्थिक लेन देन में सावधानी बलते हैं पिता वहुच अधिकारियों का सहयोग मिलता रहेगा रुके हुए काम संभन होंगे शिक्षा प्रत्योगिता में सफलता मिलेगी संतान संभन्धी सो समाचार मिल सकता है पारिवारिक दायत की पूर्ती होगी और स्वास्थ संभन्धी जटिलताओं पर सावधानी या देख्षित है मिथुन राशी के जाददक स्वास्थ वाउर जावान महसूस करेंगे रचनात्मक क्रिया सिल्ता बनी रहेगी नेतित करने की छमता बिक्सित होगी कुछ अतिरिक्त जिम्यदारी का निर्वहन करना पड़ सकता है सरकारी कामकाश भूरे होंगे और सासरस्थ वाधिकारियों का सहयोग बना रहेगा चन्दरमा आज आपकी राशी पर ही चल रहे हैं ब्रहमात्मक दौर भी जारी रहेगा हलाकि आतिक पक्स अनकूल रहेगा सिक्षा प्रत जोगता में सफलता मिलेगी संतान पक्स से रहात भरी ख़वर मिल सकती है पारिवारिक सुख सोहाद में प्रिद्धी होगी और स्वाथ संबंधी आवस्थ साउधानी रखनी चाहिए करक राशी के जात्म के लिए चन्दरमा आज बाराह में घर में मिथून राशी में चल रहे हैं सामाजिक वाभ्यावसाइक वक्स मजबूत रहेगा आपकी अतिरिक जिम्मेदारी, सक्रियता और उर्जास तरहर काम में सफलता दिलाएंगे मगर संतान संबंधी मामलों में अनावस्थ चिंता बनी रहेगी सिक्षा प्रद्योगिता के लिए रेशार्था क्रयास जारी रखें अच्छे कामों में खर्द संभव है भूमी वाहन या प्रापर्टी इत्यादी के लिए अनुकूलता बनी रहेगी नायाला या वार्दीवाल संबंधी मामले आज के लिए अनुकूल रहेंगे छोटी याद्रा या प्रवास की स्थिति बनी हुई है निजी संबंधों में तनाव संभावित है और परिवार जनों के स्वास पर ध्यान देना चाहिए शिंघ रासी के जात्कों के लिए चंद्रमा एकातस भाव में चल रहे है प्रभावसाली व्यक्तित और साकारात्म प्रेरणा बनी रहेगी ब्यावसाईग साध्यजारी में लाव संभाव है आर्थिक मामलों में सावधानी ये पेक्षित है आये के संसाधनों में बिद्धी होगी भविस की योजनाव में निवेश के लिए समय अनकूल है संतान समंदी चिंताओं में कमी आएगी वैवाईक प्रयास फलिभूत होंगे पारिवारिक दायत की पूर्ती होगी मगर मानसिक उल्जने और भ्रम के स्थिती संभावित है कुछ मामलों में अनावसेख रुकावट वा अडचने भी पैदा हो सकती है मिद्याथियों के लिए आज का दिन मेहनत वालाओं का प्रयास जारी रखे और वाहन सावधानी से चलाएं कन्या राशिके राशिस्वामी बुद्ध प्रियास पति के साथ तीसरे अस्थान पर बेठे हैं और चंद्रमा आपके दसंभाव में चल रहे हैं ब्यावसाई कुन्नती का दोर जारी रहेगा मित्रों वसायोगीओं और राजनेतिक व्यक्तियों से दिशानिर्वेस और सकारात्मक फ fonctionणा मिलती रहेगी साजेदारी लाव्दायक रहेगी आर्थिक साहयोग मिलता रहेगा मगर कारेच छेदर में ब्रहम की इस्थिती भी बनी रहेगी और वीरोधियों से साउधानी अप्यक्षित है हलाकि प्रतिनिधित्य करने की चमता और सकारात्मा कार्थिक निरणे लेने की मानसिकता बनी रहेगी और विवाद को निप्टाने की कोशिच सफल रहेगी पारिवारिक सुख सोहार में दिद्धी होगी और अध्याना ध्यापन में सफलता मिलेगी तुला राशिक एजात्कों के लिए चंद्रमा भागेभाव में चल रहे हैं धार्मिक बरबृति बढ़ेगी मगर अचानक बाधा संभव है धन लाव की स्थिती अच्छी रहेगी और कारे चेतर में उत्साह बना रहेगा मगर कुछ रुके हुए काम संपन्द हो सकते हैं साज्यदारी के प्रस्ताव लावदायक सिद्ध होंगे और राजनीतिक ग्यक्ति से भेट संभव है विवादित मामलों को निप्टाने में मित्रों का सहयोग मिलेगा वैवाहिक प्रयास भलिभूत होंगे मगर मन अंतरदंद और आसंकाओं से भरा रहेगा स्वास समद्धी आवसक सावधानी बरकरार रखें और मांगली कारेकरम शाम के लिए अनकूल कहेंगे ब्रिश्चिक राशी वाले जात्कों के लिए चंद्रमा आठमे घर में चल रहे हैं सकारात्मक कारी उर्जा का सहयोग बना रहेगा मगर महत्वपो निरणे सोच समझकत लेना चाहिए हला कि कारे छेत्र में अधिकारियों का सहयोग मिलता रहेगा ब्यावसाई की उजनाओं के नए प्रस्ताव सामने आएंगे और उसमें निवेश लावदायक रहेगा हला कि कुछ कामों में रुकावट का संकेत भी मिलता है संतान संबंधी मामलों में खर्च संभावित है नए रिष्टे का प्रस्ताव मिल सकता है नकारात्मक विचारों वाले लोगों से दूरी बना कर रखे और छोटी यात्रा या प्रवाद संभावित है साथ ही वहन सावधानी से चलाएं धनुराश के राश्त्तामी ब्रिहस पती सुर्य वा बुद्ध के साथ द्वादस भाव में बैठ है चंद्रमा साथने घर में चल रहे हैं आज हर मामले में अनकूल महसूस करेंगे आपकी कारे उर्जा बढ़ी रहेगी आथिक कख्ष मजबूत रहेगा ब्यावसाइक मामलों में काम सुचारू ढंग से चलता रहेगा साजह दारी में सावधानी अपेक्शित है पूल रहेंगे मकर राश के राश्रामी सनी बारहवे घर में बैठे हैं और चंद्रमा छठवे घर में चल रहे हैं गर्तित में निखार आएगा नेतित करने की छमता और बार्धिक उर्जा अस्तर में ब्रिधी होगी जिससे ब्यावसाई कुन्नती में सहयोग और आर्थिक लाव मिलता रहेगा मित्रों से सहयोग और संतान के प्रतियात मिश्वास में ब्रिधी होगी सासन सत्था का सहयोग और आंतरिक व्रिधना बनी रहेगी मकर चंद्रमा के छठवे घर में होने से कारेच छेतर में बल मिलेगा, दुके हुए काम संपन्ध होंगे, विभागी सही योग बना रहेगा, सिक्षा प्रत्योगता में सफलता मिलेगी, स्वास संबंधी आवसक सावधानी बनाए रखें और मांगली कामों के लिए उचित सम बावित है, मकर ब्यावसाइक पक्ष मजबूत रहेगा और भागेवस कुछ काम संपन्ध होंगे, सासन सत्राव अधिकारियों का सहयोग मिलता रहेगा, नई कार्योजनाव के प्रतियाब का प्रयास सफल होगा, विरोधियों से सावधानी ये प्रेक्षित है, संतान समंध मीन राश के राश स्वामी ब्यास पती नवे घर में बुद्ध हवा सूरे के साथ बैठे हैं और चंद्रमा चौथे घर में चल रहे हैं, दो पर तक आत्मिश्वास और नीजी सुख संतुष्की में कमी आएगी, परिस्तितियों को ध्यान में रखते हुए साक्थक प्रयास जारी रखें, सामान गायब होने या चोरी होने का अंदेशा बनता है, कुछ समय के लिए धैर और आदमिश्वास में उतार चड़ाव संभावित हैं, मगर कारेच्छत के निरंतरता बनी रहेगी, काम होते रहेंगे और आथिक लाव मिलता रहेगा, महत्पोर निरंए सोच समझ कर लेना चाहिए, मिध्यातियों को मानसिक दबाव महसूस होगा, महनत करनी पड़ेगी, स्वाज समन्धी आवसक सावधानी बनाए रखें और वाएवाहिक मामलों के लिए साम का समया निकूल रहेगा, आज के लिए बस इतना ही, कल फिर मिलेंगे, ओम मामलों में, इतना ही, कर दो लिए.